इस विमेन की ओर से मैं सुचित्रा ध्रानी अयोध्या की इस पावन धर्ती पर रामायन कला उत्सव के इस सत्र में आप सभी का स्वागत करती हूँ इस सत्र का विशय है वार डिपलोमसी इन रामायन अगर हम श्री राम की कथा को देखें तो यहां युद्ध और कुटनीती का अद्बुद आख्यायन है ये केवल धर्म के बीच का युद्ध भर नहीं बलकि आर्य और रक्ष संस्कृती और कहीं न कहीं दो जिवन मान्यताओं के बीच की गाता है इसके माहन पात्रों के बीच केवल श्री राम या महाबली हनुमान बाली और सुग्रीव और मेगनाद भी नहीं वाकई यह किसी तरह का युद्ध था और इसमें किस तरह से कुटनीती ने अपनी भूमी का निभाई उस पर इस सत्र के हमारे विशेश वक्ता प्रकाश डालेंगे मैं और समय ना लेते हुए वार और डिप्लोमसी इन रामायन विशेपर चर्चा के लिए हमारे बीच उपस्तित अपने अतितियों श्री आनन निलकंट जी और श्री अनन्त विजय जी के साथ मॉडरेटर की बुमिका निभाने वाले श्री मनोत रिपाथी जी का संक्षेप में परिचे दोंगी लेखक, स्थंबकार, पत्रकार, पटकता लेखक और सारवजनिक वक्ता आनन निलकंट जी पौरानिक उपन्यास लेखन के लिए जाने जाते हैं आपकी अंग्रेजी में बारा और मल्यालम में एक पुस्तक प्रकाशित हुई है आपकी पुस्तक असुर, टेल ओफ दे वैलिंक्विज की दस लाक से अधिक प्रतियां बिक चुकी हैं और आप फोब्स इंडिया द्वारा भारत के सौ श्रीश शक्षित में शुमार हैं आपने बाहुबली फिल्म के लिए उपन्यासों का अधिकारिक प्रिक्वल भी लिखा है आपकी नविंतम पुस्तक, नल दम्यंती, एन इंटरनल टेल ओफ महाभारत इस एप्रिल में रिलीज होने जा रही है आपने सिया राम और महाबली हनुमान जैसे धारावाहिक भी लिखे हैं लेखक, पत्रकार और स्थमकार, अनन्त विजैजी, ढाइस दशक से पत्रिकारिता में केक्षेतर में सक्रिय हैं आपकी ग्यारा पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं इनमें प्रसंगवश, कोलाहल कलह में, विद्याओं का विन्यास, बॉलिवुड सेल्फी काफी चर्चित रही आपकी पुस्तक अमेठी संग्राम के कई संस्क्रण आ चुके हैं यह पुस्तक हिंदी के अलावा अंग्रेजी में भी प्रकाशित हुई है आपने सिनेमा पर सर्वो कृष्ट लेखन के लिए राश्टिया फिल्म पुरसकार स्वर्ण कमल से समानित है वर्तमान में दैनिक जागरन में असोसियेट एडिटर है मैं इस सत्र के समवाद करता मनोज रंजन त्रिपाठी को मंच सौपू उससे पहले बता दूं कि वे अतकालीन 30-30 साल से परकाशिता के में हैं आप फिल्म अतिती तुम कब जाओगे पार्ट टू गेस्ट इन लंडन के डायलोग राइटर है फिल्हाल आप जी मीडिया में एडिटर हैं और कोड काकोरी नामक उपन्यास के लेखक भी हैं अब मंच आपके हवाले आईए प्लीज सबको आमंतर करूँगी एक तो मेरे नाम के साथ बड़ी समस्या है कि कुछ लोग मुझे मनोज राजन कहते हैं जो ओरिजनली है बहुत सारे लोग मुझे मनोज रंजन तरपाठी कहते हैं और कुछ लोग मुझे मनोज रंजन तरपाठी भी कहते हैं ठीक है जो जैसे कहता है मैं वैसा हो जाता है तो मैं भी राम की तरह हूँ मेरे साथ दो आ बैठे हैं और मैं मा हूँ तो काभी पीछे हूँ शुरुवात करता हूँ भगवान राम से ही और मैंने उद्धै प्रताप सिंग जी को भी सुना अनन्जी को भी सुना बहुत सारे दर्शकों को भी सुना बदिननायन जी को सुना एक समस्या उतनी देर से मुझे सुनते सुनते समझ में आई कि आज की जनरेशन जिसको इंस्टा जनरेशन कहते है वो कैसे समझेगी हर बात को हर उस दोहे को, हर उस करेक्टर को कैसे समझेगी तो मुझे हो सकता है ये बात बड़ी फिल्मी सी लगे लेकिन मुझे लगता है कि आज गांधी जी के बारे में अगर किसी को बताया जाएगा तो वो जमाई लेना शुरू कर देगा तो एक करेक्टर बनके आता है मुन्ना भाई वो मुन्ना भाई जब केमिकल लोचा करते हुए गांधी जी को समझाता है तो आज की इंस्टा जनरेशन को वो गांधी समझ में आते हैं एक भूवन है जो एक क्रिकेट की टीम बनाता है और अंग्रेजों से लड़ता है तो उसको समझ में आता है अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई हुई कैसे होगी यही वज़ा है कि हमारी फोटेजनिक मेमोरी ज्यादा भेतर होती है इसी वज़ाई से आर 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 जैसी फिल्मे औसकर तक पहुचती है और लोगों को सुतनता संग्राम भी समझ में आता है तो मुझे लगता है ये तरीका बात करने का ज्यादा भेतर होगा और मुझे माफ कीजेगा अनन जी आप भी माफ कर देंगे निलकंठन जी आप भी माफ करेंगे मैं कुछ इसी अंदाज में बात करूँगा शुरुवात करता हूँ दुनिया में तेरा है बड़ा नाम आज मुझे भी तुझसे पड़ गया काम मेरी विंती सुने दो जानू मानू तुझे मैं राम राम नहीं तो कर दूँगा रामायन के बहुत सारे करेक्टर है चाहे वो अंगद हो चाहे वो बाली हो चाहे वो रामन हो जिनको काम पड़ा तो क्या वहाँ ये कूट नी थी अपनाई गई वरना उनके बदनाम होने की इस्तिती थी क्या आपको लगता है कि वास्तों में रामायन में वार एंड डिप्लोमेसी जैसी कोई चीज थी कितना इतिफाक रखते हैं आप इस बात से एक तो दो पटकथा लेखकों के साथ मेरा थोड़ा बेमेल सा है एक बहु बली है उसमें भी और एक अतिति तुम कब जाओ गए तो ऐसे में मेरा काम थोड़ा चुनोती पूर्ण है मैं जो भी बात अपनी कहूंगा मैं सबसे पहले अस्पस्ट कर दूँ कि तुलसी दास के रामचरित मानस गीता प्रिस गोरख पुरसे प्रकाशित कृती के आधार पर करोंगा आपने का वार एंड डिप्लोमेसी है की नहीं है मुझे तो लगता है कि रामाइन और महाभारत दो ऐसे गरंथ हमारे हैं जो दुनिया के सबसे बड़े क्राइम थ्रिलर को पानी पिला सकते हैं अब आप कलपना करिए कि कोई व्यक्ति कल इस देश का प्रदान मंत्री होने के लिए अजकन और सेरवानी सिल्वार आये तैयारी हो चुकी है राष्टपती भवन सजाया जा चुका है निमंत्रन पत्र बाटे जा चुके हैं सुबह उसको शपत लेना है और सुबह उसको पता चलता है कि आपको 14 साल के लिए जाना है जंगल में वन में तो इससे बड़ा क्या हो सकता है ये इतने महत्यपूर्ण ओन है और ऐसे ओन सिल्वारत में भी बहुत हैं रामाईन में भी बहुथ हैं रामाईन जब मैं कहूं तो राम चरित मानश सम्झा जा जा है उसको तो इससे मुझे लगता है और जहां तक आपका प्रस्ट ने वार इन डिप्लोमेसी का तो युद्ध तो है ही और डिप्लोमेसी भी है डिप्लोमेसी देखें जब राम और लक्षमन को विश्वा मित्र लेने पहुँचते हैं तो वो क्या बचा है कि वो दो ही भाई को मांगते हैं कि मुझे राम और लक्षमन दे दीजिए वो बरत सत्रुगन को क्यों नहीं मांगते हैं क्यों नहीं मांगते हैं उनके पिता से ये भी एक वार और डिप्लोमेसी दोनों का इससा क्योंकि विश्वाबित्र को पता था कि इन दोनों कुमारों के आदार पर किस प्रकार से हम उन शक्तियों के खिलाफ युद कर पाएंगे जो शक्तियां हमें परिशान कर रही है लेकिन भारत और संद्रुगन को क्यों छोड़ा गया इसके पीछे क्या डिप्लोमेसी थी इसके पीछे क्या कहानी थी इस पर भी सोध करना चीए क्योंकि मैं जब इस विश्वाबित्र ने सिर्फ दो कोई क्यों मांगा वो तो कह सकते थे कि मुझे असूरों से लड़ना राक्षासों से लड़ना चारों बेटे को दे दीजिए चारों को मैं ट्रेन करूंगा अस्रम में वनवास जब वो जा रहे थे जब उनको वनवास हुआ तो सिर्फ लक्षमन ही क्यों गए अरत सत्रुगन क्यों नहीं गए सीता क्यों उनके साथ गई क्योंकि जो प्लॉट है उसमें वार दिख रहा है राइकर को उनको वार कराना है उनको डिप्लोमेसी की बात आगे करेंगे तो मुझे लगता है कि ये दोनों हमारे जो ग्रंथ हैं जिनको कहते हैं जिनके बारे में अभी किसी ने चर्चा में का कि अनंद मूर्थी कहते हैं कि इन दोनों ग्रंटों का वेस, इन दोनों ग्रंटों का आधार और इनकी भाव भूमी दोनों ग्रंटों की युद्ध और कूट नीती है और अब तो हमारे विदेश मंत्री ने भी हाल में इस बात को कह दिया है उस पर आप बात में पूझेंगे मेरा ये मानना है कि रामचर इत्मानस जहां से आरम होता है वो युद्ध की बिवीसिका या युद्ध की पूर्वपीठिका या लेखक के दिमाग में कहानी का ऐसा प आज हम एक प्लॉट के बारे में बात कर रहे है तो मुझे लगता है कि रामाएड is the best story idea जो साड़े साथ साथ हजार साल पहले लिखी गई होगी अब मैं आनन जी के पास आता हूँ और आपसे रावन के नजरिये से पूछता हूँ कि कटपा ने बाहुवली को क्यों मारा ये बेहतरीन क्लिफ हैंगर था for the second part मैं आता हूँ उस प्रश्ण पे कि आखिर राम को बाली की हत्या क्यों करनी पड़ी छल के साथ सुग्रीव के उसको आप कितना जस्टिफाइड मानते हैं आज तो आनन बता भी देंगे कटपा ने क्यों मारा बाहुवली को तेरा दून में हम लोग थे तो इन्हों ने का नो मैं कुछ नहीं बोल पाँगा तो क्यों मारा सुग्रीव पाली को I think it is strategy, pure strategy, nothing else. One thing which we had to learn from Ramayana and Mahabharata and perhaps we forgot to learn is that anything goes in war. The side which did anything to win won. It's very simple. Whether it is in Ramayana or Mahabharata. Had we learnt this properly, we would not have been invaded. And all the invasions we would have won. We didn't read the Ramayana and Mahabharata properly and that is the reason why we were invaded. And I will tell with 2-3 examples on Ramayana and Mahabharata also. Many of the South Indian kingdoms learned Ramayana and Mahabharata properly. So that is why for most part they were not defeated. It's a very controversial statement but give me some time to put it across. I will come to Sugribali and other things later. When Gauri came, he was defeated how many times? Gazzini came, he was defeated how many times? And he was allowed to go back, right? This is our history, our common history is what? During the invasion time. Most of the times, especially in the Gangetic belt, the kings were very, they used to say about honor. They used to say about honor. They used to say about this is, we will behave in a very gentlemanly way. And this was one reason for the defeat. Below Narmada were right from Shivaji onwards, if you see that, whatever possible is there for the strategy it was used. It's not Pradiviraj Chauhan's logic what Shivaji Maharaj is using. He goes to Faisal Ghan with the claws, right? He's not thinking that I will be honorable and I'll fight and die like the Rajput kings. Very honorable thing to do. But what Rajput kings did, that was what Kauravs did. That was what Ravanside did most of the time in the war. What kings like Marthanda Verma or all these people, why are you telling example of Marthanda Verma? Marthanda Verma, you you recently said you went to Troandrum, right? It's one of the richest temple. Not one of the richest temple, it's the richest religious institution in the world. Almost three lakh crore worth of gold is there. And the thing is that nobody knew, neither the Mughals knew, nor the Britishers knew. It was kept a secret for two thousand, three thousand years. This is strategy. What could be a bigger strategy? But why are you not coming to that? Dutch Dutch were one of the biggest powers in the world. Okay. We think about British and all, but before that, Dutch used to rule Indonesia. Dutch used to rule half the world. Dutch East India Company was three times bigger than British English East India Company. Dutch made one mistake. Dutch decided to attack Travancourt through sea. Had they attacked through land, there were not much of horses there because the land is full of water. But Nevel power was bigger for Travancourt. But that was not what won the war. There was a Dalawa called, these are the histories which are not often taught in NCRT, Celibus and all. But this is a very important war that is for India itself. One Dalawa was there, that is the Divan was there, the Prime Minister, who was a learned Sanskrit scholar, called Ramayan Dalawa. He used the strategies from Ramayana and Mahabharata when Martha and Verma wanted to go and fight directly. He, had he gone and fought directly, they would have finished him off. What they did in the Battle of Kolachil, first he bribed the Dutch commander. They sent prostitutes to the Dutch commander. They made them, in the night they made them, before the war, they had laced their food and other things, alcoholic drinks, so that they are caught unaware. They used, they, to cut the coconut trees and painted it black and kept on the fort. The Dutch thought that these are all cannons, thousands of cannons are there. They had only 12 or 13 cannons, the Martha and Verma. Thousands of cannons, I had written it about the Swaraj series, I don't know if any of you are seeing. I had written the screenplay of Swaraj, the unknown freedom fighters of India. I had shown the story in that also. So, the Dutch commander, when the, usually what happens in Indian war, Indian commander, somebody will be there, it's our usual story, right? Indian commander, some, some traitor will be there, he will take money and cheat Indian king. Indian king will fight valiantly, brave death and the foreigners will rule us. Here it happened the other way around. The Dutch commander cheated the Dutch and they came to us and battle of Kolochil, Dutch East India Company was finished. They withdrew and the East India Company power went out in that. After that, the Patmanabha temple was renovated. 50 years after that, Tipu Sultan came to Kerala. It's another story which not many people talk. Again, another Dalawa called Keshavadas. A divan was there. We, in TV they showed a sword of Tipu Sultan. They didn't, where is sword of Tipu Sultan? Did you go to the museum sir? Trivandrum museum? Sword of Tipu Sultan is kept in Trivandrum museum. Many people don't know that. How did the sword of Tipu Sultan come to Trivandrum? Again, this strategy, learn from our Puranas. You know what they did. First they built a big fort. This fort was called Travancur Lines. You can Google and see. Travancur Lines fort was there, around 100 kilometers long, 40 meters wide. It's like Great Wall of China. They built a fort so that the Tipu won't enter into Travancur. But Tipu was a huge, whatever we say, he was a great general. And he had a great army and a big cannons. One of the best cannons and rockets in the world at that time. It was strategically, I mean technically very advanced. After six months of fighting. And who built this fort for them? This Dutch commander built the fort for them. Using European technology. But Tipu broke it. Tipu broke the fort and entered. And near Cochin airport, there is a huge ground on the Periyar river. On the Periyar river, before Cochin. That place, the Tipu, the entire Tipu's army camped. They were going to enter. This Raja Keshavadas and Dharma Raja. He's called Dharma Raja. The king, he sent a letter to Tipu saying that we are going to accept defeat. We are all going to convert to Islam. But for us, our astrologers have told that three days after is the auspicious day. We will come there and we are going to surrender for you. There is no need of war. Tipu waited there. Three days back, what Tipu didn't understand is monsoon strikes Kerala on June 1st. It's like clockwork. And it is like waterfall. It's like opening the waterfall. It's that kind of rain. On June 1st, when the monsoon started, just before the monsoon started, there is a dam, a thousand year old dam is there, 50 kilometers uphill. Which is supposed to be, supposed to, the legend is that the Lord Shiva's Buddha Ganas had built it. Some old, some king had built it those days, some dam is there. Which was used for irrigation. Eight people broke this dam using the gunpowder taken from the Dutch. They broke this dam and half the Tipu's army was washed away. They didn't go by the promise. Raja is giving promise on Sri Vatman Abha that I am going to leave Sri Vatman Abha and become Muslim. Nothing against any religion. I am talking about strategy. I am going to become Muslim and he is breaking that word. This is exactly what Lord Krishna had done in, against Kaurava. There is not a single Kaurava general who was killed in a proper way. Everybody was killed using some strategy or other. Kudnidi, Kudilnidi, you can call anything. That is what is used. Chaturavadi Shivaji used it. Many of the South Indian kings used it. What many, almost 700, 800 years, the Gangetic belt, sorry to say, came under invasion because people were caught in this thing of honor. That we will keep our word. We will keep whatever the enemy does. We will fight nobly. It's a noble thing, to be respected. But unfortunately, it led to lot of loss. Sir, you are going to get me kicked out by somebody. I am just taking it. I am scared. That's for instagenation actually. This is called strategy. So, this is the same strategy is what Lord Ram did, Ramji did when Lakshman went to kill Mayakarnath when he was doing the haven. So, if you do this dharma, there is nothing called absolute dharma. It's always relative dharma. So, for win, he had to do the same strategy of Chaturavadi Shivaji Maharaj, what he did. Same strategy of Marthanda Verma. Same strategy that Vijayanagara Empire did for 270 years and forgot in the last war of Battle of Talikota. Where the king, the emperor or the emperor, emperor, king maker, Aliya Ramaraya had become, had got this idea that I am the noblest of the king. And at the age of 85, he went to fight instead of sending his generals. Fell from the, fell from the elephant, got captured, got beheaded and the entire empire was lost. And there he trusted one Afghan general. When Afghan general, because the king had given a word that I am like your brother. But the Afghan general also was like the brother, Vibishan to Ravan. That's what he did. He went to the five sultans at the crux of the moment during the Battle of Talikota. So, whenever you have lost the strategy, there the country has lost. The kingdoms have been lost and we have been subject to invasion. These are all history. I am not saying we should take revenge, this thing, that thing. But the civilization which forgets history, the civilization which forgets its Puranas, its tradition, its stories, the folktales handed over, is a defeated civilization, will remain defeated. And the same strategy placed by Amrindra Bahubali for Bhallal Dev. So, sir, sir, when we talk about it, when we talk about it, when we talk about it, in the name of Alam, the human being was called Manakya. When there was a result in the early ages of Ram, when it comes to the kutunit ily, when it comes to the kutunit ily, you called the kutunit ily, if it comes to the kutunit ily, या वास्तों में उन्होंने कूटनीत का इस्तमाल किया था जिसको हमने अंडर प्ले कर दिया मर्यादा के नीचे आप जब मर्यादा पुरुषोत्तम राम की बात करते हैं तो आप तुलसी के राम की बात करते हैं और तुलसी दास के राम में भी मरियादा पुरुशोत्तम ऐसे पुरुश जो मरियादा उनके लिए सर्वो पर ही है उसकी बात करते हैं तो उसमें भी जो डिपलमसी का तत्तु उपियोग किया गया है जो कूट नीती की ताक्त्विक विसेस्ता उस कथा में है वह कथा भी मरियादा की छविकोई या मरियादा पुरुशोत्तम राम को गढ़ने के लिए औजार की तरह ही उपियोग किया जाता है जैसे आपने इन से पूछा बाली और सुग्रीव के प्रसंग की जो कहानी है तो अब क्या है उसमें कहानी क्या है क्या आप छोटे भाई की पत्नी को कब्जा करके उसको अपनी पत्नी बना सकते है क्या ऐसे व्यक्ति के लिए दंड देना अपराद है और दंड भी तब दिया जाता है जबकि जिस व्यक्ति की को दंडित किया मरियादा पुरसुत्तम राम ने उसका पुत्र उनकी सेना में सामिल हो जाता है मैं आ रहा हूँ उसे बजी आप कम्प्लीट करें तो अगर आप देखें तो तुलसी दास जी ने जिस मरियादा पुरसुत्तम की परिकलपना धनुस के समय से या विश्वा बित्र की दो भाई के मांगने की घटना से किया है वो आपको वो शरित्र का सातत्य आपको पूरी कथा में दिखाई देगा और तुलसी दास जी जिस प्रकार से उस शरित्र को शक्ति प्रदान करने के लिए कूट निती का प्रियोग करते हैं वो बहुत उल्लेखनी है उस कथा में और सिर्फ वही नहीं आप देखिए कि जब वो धनुस यक्य होता है या जब सीता का स्वेंबर होता है ठीक है तो उस समय भी आपको कूट निती की वो जो परुसराम और लक्षमन का समवाद होता है धनुसके टूटने के बाद वो कोई साधारन समवाद नहीं है वो कोई हास परिहास का समवाद नहीं है वो कोई उपहास या किसी संत को अपमानित करने का समवाद नहीं है वो एक विसेश प्रकार की कूट नीती है जिसके अंतरकट उस समवाद की प्रिष्ट भूम में राम के चरित्र को कविने उपर उठा कर रख दिया है तो अगर आप एक कथा के तोर पर तुलसीदास जी को देखेंगे तो तुलसीदास जी अपने उस मूल भूद उद्देश में जो उन्होंने स्रीराम के जन्म के समय पकड़ा है जिस कथा सूत्र को वो राम के राज्याविशेक के बाद वो अपनी कथा को समाप्त करते हैं लेकिन जन्म से राज्या विशेक के बीज में जितने कथा तक्तु हैं और जिस बारीकी से उन्होंने स्री राम के चरित्र का निर्मान करने के लिए उसका उपियोग किया है उसमें उन्होंने सारे प्रकार के कूट नितियों का, युद्ध नितियों का, परिवार नितियों का, समाज नितियों का, इस्त्रियों के प्रती एक व्यक्ति की नितियों का, परिवार के प्रती अपनी उत्तरदाईतों की नितियों का, अपनी विमाता के प्रती उत्तरदाई पूरा बोध तुलसिदा से एक कथा सुत्र में पिरोकर ले चलते हैं। इचकर नहीं कह सकता कि मैं आपसे इत्थक नहीं रखता हूं। लेकिन चलिए एक इंस्टा जनरेशन की तरह मैं आपसे पूछता हूँ कि विमर्श आज किसी भी चीज का हल है हर चीज में आपी से पूछलूं गई सरे सवाल। है विमर्श हर चीज की एक बात है। अभी तक मेरे उस चीज का उत्तर नहीं आया है सामने कि वो बाली के साथ विमर्श कर सकते थे आप उसके थोड़ा सा हार्श हो जाता हूँ आप उसके बाप की हत्या भी करेंगे सुग्रीव से अंगद डर कर भी रहेगा कि अगर राम नहीं होते तो मेरा चाचा मेरा भी वद कर देता और आप अंगद को कुटनीत के तहर यूराज बनाते और सुग्रीव को राजा बनाते उसके पिता ने गलती की थी तो उसके पिता को आपने मृत्य दंड दे दिया चलिए तो उसके बेटे को यूराज क्यों बनाया उसको किंग क्यों नहीं बनाया ये कुटनीत कैसी होगे अभी ये सवाल लगातार चलना इसलिए मैं इसका उत्तर जानना चाहता हूँ आप सचमुच इंस्ट्रा जेनरेशन की तरह बिहेव करने लगे जहां बगेर संदर्व को समझे हुए प्रस्न पूछे जाते हैं जो वो कहानी है उसको समझने का प्रयास करिए बाली को ये वर प्राप्त था कि जिसके सामने से आप युद्ध करेंगे उसकी आदी सक्ति आप में समाइथ हो जाएगे तो अगर मानिए कि बाली में दस हाथियों का बल था मैं उदारन से समझाता हूँ आपको क्योंकि आप इंस्ट्रा जेनरेशन है आप तो लॉजिक पर बात करेंगे मैं लॉजिक देता हूँ आपको कि बाली में दस हाथियों का बल था और स्री राम में पचास हाथियों का बल था ठीक है? लोग यह कहते हैं स्री राम तो सामने से मार देते लेकिन जैसे ही स्री राम बाली के साबने खड़े होते वो पचास हाथि का बल पच्चिस हो जाता और वो पच्चिस बाली में अड़ हो जाता तो 25 प्लस 10, 35 हो जाता तो 35 हाथियों के बलवाला जादा बलवान है 25 के हाथियों के बलवाला जादा बलवान तो इसलिए ओट लेके मारा उसको Sir, my, my, something is wrong with the man's Let me try to, you know, I just got curious Because Tulasidasa Ji की, we are not talking about Walmigi Ram Walmigi, Walmigi Ji की Ramayan में Ram is a, other spirit is just a human But Tulasidasa Ji में अवता विष्णू ही है Walmigi is half, half of विष्णू With the other three it becomes full Different versions are there But Tulasidasa Ji is fully विष्णू विष्णू is what? Infinite What is half of infinite? बोलो सर? हाँ, बिल्कुल सर, बिल्कुल ज्यादा इंट्रेस्टिंग है वो, वो, स्री राम अवतार थे विष्णू नहीं थे पहली बात तो हमें ये समझना पड़ेगा अवतार और भगवान में अंतर होता है और बाली को शिव का वरदान प्राप्त है तो जब आप मरियादा चरित्र का कर रहे हैं तो मरियादा के करेक्टर को उभारने के लिए ये आवस्यक है कि आप शिव की प्रतिष्ठा का त्यान रखें शिव की प्रतिष्ठा कहीं से बाधित ना हो उनके वरदान की कहीं से उपेक्षा ना हो उनका अपमान ना हो ये भी तुलसी दास के उस मरियादक पुरसोत्तम को सोचना है तो हो सकता है कि आप रामाइन, वालमी की रामाइन की बात करें वालमी की रामाइन और तुलसिदास के रामाइन में आधार भूत अंतर है दोनों दोनों बहुत ही अलग अलग कालखंड में कई गई समयानुकूल कथा है जिस एक कथा में जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा था कि जब अशोक वाटिका में हनुवान पहुँचते हैं और सीता से उनका समवाद होता है तो उस समवाद को हम सारवजनी कुरूब से बात भी नहीं कर सकते इस समय में लेकिन तुलसिदास का जो करेक्टर है तुलसिदास का जो चरित्र है मरियादा पुरुसुत्तब वो सेंट्रल थीम है उस महागरंद का तो आपको ये समझना पड़ेगा कि जब हम कुलसिदास के आधार पर बात करते हैं तो उसमें आप इस बात को डिसकाउंट करके नहीं चल सकते कि कवी एक सामान्य पुरुस की कलपना कर रहा है कवी का लक्ष है अपने सिंट्रल करेक्टर को मरियादा पुरुसुत्तम के रूप में स्थापित करना और वो हर युद्ध में हर घटना में हर परिस्थिती में हर इस्थिती में उसको कवी ध्यान में रखता है हुआ चलता है और इस प्रकार से कथा का गुमपन करता है कि अंततः वो मरियादा पुरुसुत्तम साबित कर सके मेरा इतना ही कहना यह बहुत अच्छी बात है कि हम जब भगवान राम की बात करते हैं तो भगवान कहते हैं उनको और अनन जी जब बात कर रहा है अनन जी जब बात कर रहा है तो एक कवी का करेक्टर सामने आ रहा है तो हम भगवान की बात भी कर रहा है और हमें कवी के करेक्टर की बात भी कर रहा है तो अब दोनों बातें सामने आ गई हैं जिसमें एक करेक्टर है और वही करेक्टर आगे चलके आम जन का भगवान भी हो जाता है उस भगवान पर बात करते हैं नहीं इसमें थोड़ा सा संसोधन यह है मनोज जी कि हर कवी अपना अपना भगवान गड़ रहा है वालमिकी के अपने भगवान है वालमिकी के तुलसी के अपने हैं कमब के अपने हैं और रामानुजम के अपने हैं रामानुजम जब वो लेक लिखते हैं 300 रामाइनास तो उ उसमें तुलसी दास का नाम धाई बार लेते हैं धाई बार इसलिए कि दो बार तुलसी दास लिखा और एक बार तुलसी लिखा है तो इस से आपको रामानुजम की उनका जो टारगेट ऑडियन्स है तो आप अगर इंस्टाल उसमें बात करें तो तुलसी दास का टारगेट audience अलग था वालमिकी जी का टारगेट audience अलग था जिसको आप लोग TV वाले TG group कहते हैं TG 25 प्लस तो TG 25 प्लस वालमिकी का अलग था तुलसिदास का अलग था तो TG 25 प्लसीदाओ का अलग यााँ मांवेर था क्र खाल था लाट था जी का अश्वाल्या का ट्लसीदास 3 जी प्लसीदाओ था का लग था था अच्पता था दिगिस्ट ट्लакс ?!? is very nearer to the Islamic definition of women. I am telling it like an outsider because we are used to other Ramayanas like Adhyatma Ramayan, Irithachan Ramayan, we grew up with that, with Kambara. The way in which Sita is deficited, this is what I had done in my Valimigi's Women and other books also, the way in which Sita is deficited, even in Valimigi Ramayan, the way in which Sita is deficited, each women's characters are deficited is totally different from Tulasidhashji's Ramayan. Tulasidhashji's Ramayan is a product of a civilization which was under foreign rule. So, lot of things which we find, now as many of the, many places when I go for debates, many of the women are angry, especially Bombay and all, talking about Ram and other things because they base it on, not on Valimigi's Ramayana or many other Ramayanas, they base it on Tulasidhashji's Ramayana. Where Sita is deficited as very docile. Sita is not at all the Valimigi Sita or Kambara Sita or Irithajan Sita or Kridivasara Ramayana Sita. Tulasidhashji Sita is like a woman in a Zenana of a Mughal Emperor or somebody. Even the dressing, it's a wrong thing to say, I am telling very non-diplomatic things. Even the way that Sita is deficited in the, just see how Sita is drawn by Raja Ravi Verma and how Sita is drawn in many of the Mughal courts or Jaipur paintings, also in TV. She covers her head because in the south, including Marathas, covering head is not allowed inside the temple. When you go to temple, you should not cover your head. If somebody covers and goes, they will see because only Muslims cover the head. Try going to Patmanabad, try going to any Kamilna temple or Karnataka temple, if you try to cover your head, some priest will come and say, please don't cover your head. Clear cut difference of how Raja Ravi Verma has deficited Sita, the way they say it, the way they stand, whereas the moment you come to Ramayanan Sagarajji's Ramayan, even though he claims to have taken from many Ramayans, more or less he has based on Tulasidha's Ramayan. Sita is sitting like this with head covered. She is more like a woman in Islamic court. Unlike the Sita of, there are six major versions, later it came to two major versions of Valmigi Ramayan. I am not talking about Eki Ramayans, 300 Ramayans or 1200 Ramayans. I am talking about Valmigi Ramayans itself, has six renditions, major renditions. where many of the things vary. So you can't even say Valmigi Ramayana is authentic, which Valmigi Ramayana becomes a question. So there is a southern rendition, there is an eastern rendition, which is in Bengal and Odisha, southern rendition in these four states, there is a northeastern rendition, in Assam, in Assam and other places, there is a northeastern rendition of Sanskrit Ramayana, talking about Assamese Ramayana, and talking about Sanskrit Ramayana in northeast, and talking about Sanskrit Ramayana in the south, and talking about Sanskrit Ramayana in the Odisha, in Bengal. There is a north-western Valmigi edition, which is more similar to Ramayana in Mahabharata. That Valmigi version is there. There is the western version, Gujarati and Maharashtra version. All the six versions have their own lots of differences and lots of similarities. But none of them have the characterization of Sita or any women, like how Tulasidhasji had played. It is nothing wrong in that. Tulasidhasji is one of the most beautiful and devotional Ramayanas. Because it was, how did the Bhakti movement originate? Bhakti movement is actually, if you see out of the four margas, Bhakti marga is the easiest one. If you take the Jnanamarga, or Gyanamarga, or Rajamarga, or, and you come to, the final one is the Bhakti marga, Karma marga, and the final is the Bhakti marga. Bhakti marga, though it originated in the Dravid, in Bhagavatam it says that, Bhakti is considered as, it was born in Tamilagam, grew up in Karnataka, and reaches, Narayat sees in the, in some versions in Ayodhya, in some versions in Vrindavan. and from there it starts. But Bhakti marga was a product of, when the India went under, inversions, it is a product of a defeated civilization. It was a way of tackling, things, where you lose the confidence to question. So, Valmigi doesn't have that problem. Other Ramayanas before that, Kaladasa, when he writes Regum Shah, he doesn't have that problem. He will tell it openly. But as we come, already, our morality also changes, depending on who rules us. So, Tulsidas is, the women characterizations, I not, I won't tell it completely, but it's hugely influenced, by the Islamic ethos. And that is why, sometimes when we read it, from the modern versions, many of us feel, that, women are sometimes oppressed, they feel it, actually they are not, but, you feel that they are oppressed, which is not true, about many other Ramayanas. That's the only thing, I will put here. Eek interjection is, Innoonee, bhaut, Islam, or, kaal, ramanand saagar ji, or, raja ravii varma, kya adhaar par sita, ki ghoongat ki, jo chavi manai, usko islam se, prerit, bata diya. Ho sakta, inki soch hai, inke soch ko, ka, main samman kartah hoon, इनके अध्यन का भी सम्मान करता हूँ लेकिन अगर आप अमरावती की गुफाओं में उपलब्ध भित्ति चित्रों को देख लें जो की इसा से भी दोहजार वर्स पूर्व की है अगर आप उडिसा में के मूर्तिकला को देख लें जो की इसा और इसलाम से पहले की है अगर आप करनल टेलर की किताबों को पढ़े अगर आप एक किताब है सर मैं राइटर का नाम भूल गया उसका वो ट्राइबस आप बेनारस करके किताब है बहुत फेमस किताब है उसमें भी जिस प्रकार के वस्तरों की का वर्नन किया गया है जिस प्रकार से नीव एक चीज कही गई है अब नीव का मतलब इजारबंद को कहते है अगर इजारबंद नहीं था तो सिले हुए वस्तरों का प्रियोग कैसे होता था तो इस्लामिक प्रभाव को देखने के लिए पहले भारती वंगमे में भारत के प्राचीन ग्रंथों में उसको लेकर क्या चीजें उपलब्द है अगर राजा रवी वर्बा ने और अपने रामानन सागर जी ने सीता को घूंगट वाली सीता दिखाया तो उसको ये देखना चाहिए कि सीता के उस चित्रण में क्या विवाहपूर्व सीता का चित्रण है या विवाहुपरांत सीता का चित्रण है और जो मुंबई की महिला हैं तुलसिदास जी के बारे में राय बनाती है वो तो वैसी हैं जैसा मैंने अभी बताया था कि सीता को क करेक्टराइजेशन समझने का प्रयास करेगे तो मुझे लगता है कि कुछ और राजा रवीवर्बा जुकी दक्षिन भारत के थे इसलिए उनकी चित्रों में वहां की वास्तविकताओं का या वहां से जो उत्तर भारत के चरित्र को देखने का एक प्रिजम है उसके हिसाब से चीजे आना कोई बुराई भी नहीं है उसमें बलकि अच्छी बात है क्योंकि राम और सीता की जो तस्वीर अभी हम लोग देखते हैं उसमें से अधिकतर तस्वीरें राजा रवी वर्बा की बनाई हुई है यह अलग बात है कि हनुमान प्रसाद पुद्दार जी ने कल्यान पत्रिका के लिए तीन चित्रकार रखके सारे देवी देवताओं के चित्र बनाए थे जो गोरकपुर के गीता प्रेस में एक आर्ट गैलरी में सुरक्षित है तो हमको मैं हमेशा से इस बात का आग रही हूँ कि हमें कोई भी चीज isolation में नहीं समझना चाहिए हमें holistic approach के साथ उसको देखना चाहिए समगरता में जैसे Singapore जिसको Hindi में कहते है वो करना चाहिए ताकि हमसे सामने की चीज़ें भी देखीं पीछे की चीज़ें भी देखें और आजकल कुछ लोग राइट की चीज़ें ज़्यादा देखते हैं तो मैं उनसे आग रह करता हूँ लेफ्ट भी देखो राइट भी देखो तब ही आप सेंटर पे पहुँच पाओगे एक अच्छा गोल कीपर वो होता है जो लेफ्ट और राइट दोनों को देखता और सेंटर फारवर्ड पर भी नजर रखता है तो एक अच्छे गोल कीपर होने के लिए आवस्यक है कि आप लेफ्ट राइट और सेंटर गोल कीपर पे नजर रखें तो मैं ये इसलाम वाली थोड़ी अच्छा आपने दूर की कोड़ी लाए कोड़ी है भी बहुत मनोरंजक खिलाडी बहुत अच्छा खेलने हो अच्छे गोलकीपर कि तर है रेफ्ट और राइट दोनों तरफ देख रहा हूं Most of the cave paintings, most of the sculptures, they don't have upper clothes for women Forget Gungat It is nothing wrong, that was, most of the hot Asian countries, it was never considered as necessary So you find that across Asia, wherever the Hindu civilization and Buddhist civilization have gone Many of them don't have the upper clothes Many of the idols, you go to museum and see, most of the idols in the museum don't have upper clothes Many of the, where they kept it in temples, they don't have it Idols are there, how the idols are kept, what is their dress एक आखरी सवाल पूछना चाहूंगा सर Anand सर आप से, बाली सुग्रीव से हम लोग आगे बढ़के बस आखरी सवाल आते कि कूटनीत की बात अगर है, तो रामायर के मुताबिक विभीशन से जब पहली बार भगवान राम मिले तो मिलते ही उन्होंने उनका राज्याभिशेक कर दिया और रामचरित मानस के अनुसार, जैसे ही विभीशन पहली बार राम से मिलते हैं आके तो कहते हैं, पधारी ये लंकेश ये क्या कूटनीती है, पहले ही कैसे कह दिया उन्होंने की फिर एक भाई को भाई से मिला लिया अपनी तरफ अब यही जो आपका प्रस्ण है ना यह बियार चोपड़ा पे आधारित है क्योंकि जैसे ही आप लंकेश कहेंगे तो वो बियार चोपड़ा पे आधारित हो जाएगा मैं समझूगा कि आप सीरियल देखके मुझसे समझी है आज मैं उसको और क्लियर करना चाहता हूं एक बार फिर इंस्टा जनरेशन के लिए मैं यही कह रहा हूं कि भाईया सीरियल दुनिया नहीं है अब अब आपको एक बताता हूं अभी उस फिल्म का नाम है आदेपुरुष जी आदेपुरुष का एक 40 सेगंड का टी इजर जारी किया गया उसमें राम का करेक्टर चिलाता हूँ कहता है आ रहा हूं मैं आ रहा हूं मैं बहुत अग्रेसिव दिखाया गया राम के चरितर और सचमुच में अगर राम के चरितर को देखिए राम को एक या दो बार बुस्किल से गुसा आता है राम को तो गुसा आता ही नहीं है तो अगर ऐसी चीज़ अब क्या होगा अगर वो फिल्म रिलीज हो जाती जिसका भी रोद हुआ उसमें बतलाओ किया जा रहा है ऐसा मुझे बताया गया उसके टिरेक्टर्ण से भी तरी बाद भी तो वो कुछ दिनों बार कि सिसके अगराओडर अंधी नहीं नहीं आज बदलेगी वो चीज़ क्या लाद कर दनके यह मैं आप एकुल मैं ओमराउटी का बहुत बहुत दिवाद देता हूं कि उन्हों ने बहुत लब्डी चर्चा के बाद इस बात को सुईकार किया कि हम जिस कथा पर बेस करके उसको बना रहें उसके राम एग्रेसिव नहीं किसी रामाईन में राम एग्रेसिव उपर भो आपको बताना पड़ेंगा और जो मैं आपको और पीछ सिद्धम्, लोक एक ध्यादिता उपर जाती है यद्यपि सिद्धम लोक विरुद्धम ना चरणियम ना करणियम अगर वो सिद्ध भी है और लोक के विरुद्ध है तो किर्पया उसको डख करिये हमारे मित्र चंदर परकास दुबेदी जी ने पिर्थवी राज बना के और उस फिल्म को फ्लाप्त होते हुए देखके अब मेरी बात से वो सहमती रखते हैं मैं उनको फिल्म बनाने के पहले कहता था कि पिर्थवी राज को ये बोलते हुए दिखा दो कि चार बास चौबिस का अंगुल अस्ट प्रमान येते पे सुल्तान है मच्चूको चवान उन्होंने का ये कहीं है ही नहीं ये पिर्थवी राज राशो में कहीं दिखता नहीं तो मैं कैसे लगा दू उन्होंने नहीं लगाया लोक में यही पिर्थवी राज चवान की चवी बनी हुई है अगर पृत्वीराज चौहान की छवी के साथ या किसी भी स्क्रिप्चर्स के छवी के साथ कहीं भी छेड़ छाड़ होगी तो लोग उसका प्रतिकार करें मैं इस सारी बहस को और ये पूरे लोग में जो बहस अलग-अलग ढोलगवार शुद्र पशुनारी या कुसी भी बाली को लेके या भीपीछन को लेके अंत में यहि कहना चाहूँगा दिन दैल विर संभारी हरव नात मम संकट भारी इस संकट को आप ही हर सकते है आप ही पर मैस है और हरणाभी इसको आप ही को पढ़ेगा So nice of you. Thank you, sir. Thank you, Anandji. Thank you, Nilkandandjiji. Thank you. One last word. Ram, Ramji has become very aggressive recently. We are seeing all posters of Hanuman also. I don't know why. I remember one thing when this kind of Ram started coming, no? In our village, in our village, the elders were very worried. I come from a very temple town. More than 108 temples are there. Most of them more than 1000 years old. It's a very temple town, traditional town. So there, people were, the traditional people were very much worried because they said that Ram is never shown alone. When Ram is shown alone, it is danger for the country, it's danger for the people, it's danger for the families, what the old people in my village said. It's always with Sita, it's always with Lakshman, it's always with Hanuman. At least Sita should be there. Ram alone, is Ugrimurthi, what they call, and they never, in villages, they never used to pray to Ram alone. It's always with Sita. Without Sita, there is no Ram. So the Ram standing alone, even at the Lakhinav airport, aggressively when you get down, it's a scary thing. I will tell you about it. I will tell you about it. Thank you. Thank you. I will tell you about it. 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 Thank you. Thank you. Thank you. I will tell you about it. you're not going to be here. you're not going to be here.